ही गाईस वल्कम बैक टू मैं चैनल दिपिका स्टाइल और मैं हूँ दिपिका कैसे हैं आप सभी लोग आई होप सब ठीक होंगे तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ वो है यह पोहा जो कि ब्रेकफास्ट में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है खाने के लिए सबकी रेस्पी सालाग होती है कौन किस तरह से बनाता है तो मैं जिस तरह किसे बनाती हूं तो मैंने सुचा आप लोग के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करूं तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा आई होप आपके लिए हैलफुल रहे तो चलिए फिर शुरू करते हैं वीडियो अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा बैल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले तो सबसे पहले मैं मैंने आपे पुहे एक बावल में निकाल के रखी हुए हैं और इनको अच्छे से पानी से हम वाश कर लेते हैं दो से तीन बार मेंस इनको सॉफ्ट कर लेते हैं पुहा को तब ही हम बना पाएंगे तो चलिए फिर आगी की तैयारी देखते हैं कि हमें किन चीजों की जरुरत ह तो पुहा बनाने के लिए मैंने आपे कुछ समगरी ली है तो सबसे पहले मैंने आपे मतर लिया है तो मतर ये फ्रोजन मतर है आपके पास अगर फ्रेश मतर है तो बोले सकते हैं नेक्स्ट मैंने आपे एक मीडियम साइज के आलू लिया है और छोटे तोगड़ों में साइस की प्याजि आप भोषं में बारी राद'MP में चर्प थी एक रमाफ कंगे प्याज लिए जैस को लंब लंबा छौप किया इज आप पर घ्रीन चिली आट से दस तो पूहाट थोड़ा सा टीकह कार अच्छा लगता है तो ग्रीन चिली है आप अपने अक्वाडिंग ले यह बारीक सेव है और बारीक कटी हुई प्याज है यह सब में पोह जब बन जाएगा उसके बाद डालूँगी आप इसको इसके बी कर सकते हैं और एड भी कर सकते हैं तो गैस पे कड़ाई चड़ा दी है यह की फिलिम को मीडियम रखा है और इसमें जो ओई लिया था दो चम सावतन दाना नीचै और दाल दिया है एक चमा सौफली इसको भी आड़ कर दिया है करी पत्ते भी कर दीए है इसको हम थोड़ासा भूण लेते हैं टाकि सरसो दाना और जो सौफ पर निकल जाए हम इसको तब तक भून लेंगे मिन्स गोल्डन ब्राउन होने तक हम प्याज को भून लेते हैं तो यहां पर प्याज हलका गुलावी हो चुका है हलका भून चुका है अब हम इसमें जो आलू छोटे चोटे पीस काटके रखी हुए थे उनको एड़ करेंगे तो इन सबी चीजों को हम अच्छे से मिक्स करती हुए भून लेते हैं तो सारी चीज़ें अच्छे से भून चुकी है अब हम इसमें जो मटर लिये थे उसको एड़ करेंगे और मटर को भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे और भून लेते हैं साथी साथ मैं इसमें नमक एड़ कर दूँगी तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार लीजेगा अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर तो हल्दी पाउडर डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे तो अभी सारी चीज़ें एकदम परफेक्ट तरीके से पक चुकी हैं अब हम इसमें पोहा जो लिया था वो डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे इन सबी ची तो एक मिनिट हो चुके हैं देख लेते हैं यह देखिए बहुत ही बढ़िया पोहा बनके तैयार है इसको पहले मिक्स कर देते हैं और एक सर्विंग प्लेट में हम निकाल लेते हैं पोहा को तो यहां पोहा हमें एक सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है अब जो हमने नीवू लिया था उसके उपर हम इसका रस डालेंगे अगर आपको नीवू नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं कोई जरूरी नहीं है कि डालना है एक बिलकुल ऑप्शनल है नेक्स हमें यह बारिक कटी हुई है जो प्याज ली थी उसको एड़ करेंगे नेक्स हमें आप सेव डालेंगे यह भी ऑप्शनल है आप डाल सकते हैं अदरवाज स्किप कर सकते हैं तो एकदम सर्ब करने के लिए तयार है टेस्टी टेस्टी पोहा अगर आपको यह रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज मुझे लाइक जरूर करें और कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि यह रेसिपी कैसी लगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ब अजय को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा बूलिएगा पुल।